दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों आज हिंदी का एक नए टॉपिक हम लेके आए हैं, जो है हिंदी पद्य गद्य व रचनाकार। क्या है? हिंदी पद्य गद्य रचना व रचनाकार। ठीक, चलिए प्रश्नों को डिस्कस करते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर एक है साथियों, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? क्या है? हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? ऑप्शन ए है बालकृष्ण भट्ट, ऑप्शन बी है प्रताप नारायण मिश्र, ऑप्शन सी है निराला, ऑप्शन डी है पंत। तो हिंदी प्रदीप के प्रदीप के संपादक कौन थे? ये बालकृष्ण भट्ट थे दोस्तों। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है सरस्वती पत्रिका के संपादक, इसमें पूछ रहा है सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन हैं? तो ये बहुत फेमस प्रश्न है दोस्तों, ये बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है। आइए इसका ऑप्शन देखते हैं मित्रों। ऑप्शन ए है प्रेमचंद, ऑप्शन बी है महावीर प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन सी है रामचंद्र शुक्ल, ऑप्शन डी है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे मित्रों? ये महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, कल्याण किस प्रकार की पत्रिका है? कल्याण एक पत्रिका है, तो पूछा जा रहा किस प्रकार की पत्रिका है। ऑप्शन ए है सामाजिक, ऑप्शन बी है धार्मिक, ऑप्शन सी है आर्थिक, ऑप्शन डी है राजनीतिक। तो कल्याण किस प्रकार की पत्रिका है मित्रों? ये धार्मिक पत्रिका है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, माधुरी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? इसमें जगह का नाम पूछा गया है कि माधुरी जो पत्रिका है उसका प्रकाशन कहाँ से होता है। तो ऑप्शन ए है मित्रों आगरा, ऑप्शन बी है इलाहाबाद, ऑप्शन बी है कानपुर, ऑप्शन डी है लखनऊ। तो माधुरी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है मित्रों? ये लखनऊ से होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? क्या है? हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? ऑप्शन ए है मित्रों बाबू राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन बी है काका कालेकर, ऑप्शन सी है मित्रों गांधी जी, ऑप्शन डी है नेहरू जी। तो हिंदी नवजीवन ये फेमस पत्रिका फेमस पत्रिका है, तो इसके संपादक कौन है? ये गांधी जी हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज आज ही के दिन गांधी जी को गोली मार दिया गया था तीस जनवरी को, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। एक डेट भी बता दी हमको, जीके का क्वेश्चन। अगला प्रश्न है मित्रों, प्रताप नारायण मिश्र किस जातीय पत्र के संपादक थे? तो प्रताप नारायण मिश्र, जैसा कि नाम में इनके मिश्र लगा हुआ है, तो इसमें जाति पूछा गया है, तो आप इसको गेस करिए। ऑप्शन ए है ब्राह्मण, ऑप्शन बी है प्रदीप, ऑप्शन सी है प्रताप, ऑप्शन डी है क्षत्रिय। तो प्रताप नारायण मिश्र किस जातीय पत्र के संपादक थे? ये ब्राह्मण के होंगे।
ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, हरिनारायण किस कहानी पत्रिका के संपादक रहे हैं? हरिनारायण जो है लेखक हैं, ये किस कहानी पत्रिका के संपादक रहे हैं? ऑप्शन ए है मित्रों कादम्बिनी, ऑप्शन बी है सारिका, ऑप्शन सी है कथांतर, ऑप्शन डी है मित्रों कथादेश। तो हरिनारायण किस कहानी पत्रिका के संपादक थे मित्रों? ये सारिका के संपादक थे। ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, आलोचना पत्रिका के संपादक कौन हैं? पूछा गया है आलोचना पत्रिका के संपादक कौन हैं? ऑप्शन ए है मित्रों रामविलास शर्मा, ऑप्शन बी है नामवर सिंह, ऑप्शन सी है नगेंद्र नरेंद्र मोहन, ऑप्शन डी है महीप सिंह। तो आलोचना पत्रिका के संपादक कौन है मित्रों? ये नामवर सिंह है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, वैचारिकी पत्रिका के संपादक का नाम बताइए। वैचारिकी पत्रिका के संपादक कौन है मित्रों? ऑप्शन ए है मणिका मोहिनी, ऑप्शन बी है उषा प्रियंवदा, ऑप्शन सी है मन्नू भंडारी, ऑप्शन डी है कृष्णा सोबती। तो वैचारिक वैचारिकी पत्रिका के संपादक कौन है मित्रों? ये मणिका मोहिनी है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, चिंतामणि किस लेखक की कृति है? क्या है ये चिंतामणि? ये भी बहुत फेमस है, ये भी परीक्षाओं में ज्यादा पूछा जाता है। तो ऑप्शन देखिए इसका मित्रों, ऑप्शन ए है बाबू गुलाब राय, ऑप्शन बी है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन सी है डॉक्टर नगेंद्र, ऑप्शन डी है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो चिंतामणि किसका है? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, नाचिकेतोपाख्यान के रचयिता कौन थे? ये भी बहुत पूछा जाने वाला प्रश्न है। नाचिकेतोपाख्यान के रचयिता कौन थे मित्रों? ऑप्शन ए है इंसा अल्लाह खां, ऑप्शन बी है सदल मिश्र, ऑप्शन सी है लल्लू लाल, ऑप्शन डी है सदा सुखलाल। तो नाचिकेतोपाख्यान के रचयिता कौन है मित्रों? ये है सदल मिश्र। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से महादेवी जी की रचना कौन सी नहीं है? इसमें पूछा गया है कि महादेवी की रचना निम्न में से कौन नहीं है। तो ऑप्शन ए है मित्रों पंचतंत्र, ऑप्शन बी है पथ के साथी, ऑप्शन सी है अतीत के चलचित्र, ऑप्शन डी है मेरा परिवार। तो इसमें बताना कौन सा नहीं है। तो ये पंचतंत्र को तो आप पहचान रहे होंगे ना, ये विष्णु शर्मा द्वारा लिखित है, ठीक। तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाकी ये जो तीनों हैं ये इनकी महादेवी जी द्वारा रचना की गई है, तो यही पंचतंत्र नहीं हो जाएगा, ठीक। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है मित्रों, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन थे? ये <clears throat> ये भी बहुत फेमस प्रश्न है। ऑप्शन ए है मित्रों देवकी नंदन खत्री, ऑप्शन बी है शरद चंद्र, ऑप्शन सी है गोपाल राम गहमरी, ऑप्शन डी है कौशिक। तो चंद्रकांता के चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है मित्रों? ये है देवकी नंदन खत्री। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, चंद्रकांता संतति किस प्रकार का उपन्यास है? ये पूछा गया है कि चंद्रकांता संतति किस प्रकार का उपन्यास है। ऑप्शन ए है जासूसी, ऑप्शन बी है सामाजिक, ऑप्शन सी है तिलस्मी अयारी, ऑप्शन डी है मनोवैज्ञानिक। तो चंद्रकांता संतति किस प्रकार का उपन्यास है मित्रों? ये है तिलस्मी अयारी। ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बारे में आप लोग सर्च करके पढ़िएगा ये क्या होता है, ठीक। यहाँ हम अभी आपको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि प्रश्न है ज्यादा तो प्रश्न कराने हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, हिंदी में जासूसी उपन्यासों के प्रसिद्ध लेखक रहे हैं। इसमें पूछा गया है हिंदी में जो जासूसी पे सबसे ज्यादा लिखते हैं ये कौन से प्रसिद्ध लेखक हैं? ऑप्शन ए है देवकी नंदन खत्री, ऑप्शन बी है मित्रों गोपाल राम गहमरी, ऑप्शन सी है जीपी श्रीवास्तव, ऑप्शन डी है सुदर्शन। तो हिंदी में जासूसी उपन्यासकारों के रूप में किसे जाना जाता है? ये गोपाल राम गहमरी को जाना जाता है मित्रों। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, शेखर एक जीवनी किस विधा की पुस्तक है? इसमें पूछा गया शेखर एक जीवनी किस विधा की पुस्तक है? ऑप्शन ए है आत्मकथा, ऑप्शन बी है जीवनी, ऑप्शन सी है उपन्यास, ऑप्शन डी है नाटक। तो शेखर एक जीवनी किस विधा की पुस्तक है? ये उपन्यास है साथियों। ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से इनमें से कौन सा उपन्यास अज्ञेय का है? इसमें पूछा गया कौन सा उपन्यास अज्ञेय जी का है। Option A Karbala, option B नदी के द्वीप, ऑप्शन सी मछली मरी हुई, ऑप्शन डी राग दरबारी। तो इनमें अज्ञेय जी का कौन सा हो जाएगा? ये नदी के द्वीप जो है यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका सही और सटीक उत्तर होगा मित्रों। अगला प्रश्न है साथियों, अपने अपने अजनबी क्या है? अपने अपने अजनबी ये उपन्यास है, इसका लेखक पूछा गया है। अपने अपने अजनबी उपन्यास के लेखक कौन है मित्रों? ऑप्शन ए है निर्मल वर्मा, ऑप्शन बी है कमलेश्वर, ऑप्शन सी है अज्ञेय, ऑप्शन डी है राजकमल चौधरी। तो अपने अपने अजनबी के लेखक कौन है मित्रों? ये अज्ञेय जी हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, सेवा सदन किसका उपन्यास है? सेवा सदन किसका उपन्यास है? ये तो बहुत आसान है, आप लोग तुरंत बता देंगे। ऑप्शन ए है मित्रों राजेंद्र यादव, ऑप्शन बी है प्रेमचंद, ऑप्शन सी है प्रसाद, ऑप्शन डी है रांगेय राघव। तो सेवा सदन किसका है? ये मुंशी प्रेमचंद जी का है। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, प्रेमचंद के किस उपन्यास के कृषक जीवन की समस्याएं हैं? तो इसमें पूछा गया है प्रेमचंद जी का कौन सा उपन्यास है जिसमें कृषक जीवन की समस्याओं का उल्लेख किया गया है। तो आइए ऑप्शन देखते हैं मित्रों। ऑप्शन ए है गबन, ऑप्शन बी है गोदान, ऑप्शन सी है निर्मला, ऑप्शन डी है रंगभूमि। तो इसमें कृषक, इनमें से किसमें कृषक जीवन की समस्याओं का वर्णन किया गया है? ये गोदान में किया गया है। ठीक, ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, इनमें से इनमें से कौन मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है? इसमें पूछा गया है कौन मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है। ऑप्शन ए है अज्ञेय, ऑप्शन बी है वृंदावन लाल वर्मा, ऑप्शन सी है जैनेन्द्र, ऑप्शन डी है इला चंद्र जोशी। तो इनमें से कौन नहीं है? ये वृंदावन लाल वर्मा जो है ये मनोवैज्ञानिक कवि नहीं है या लेखक नहीं है। ठीक, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, ठेठ हिंदी का ठाठ क्या है? ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मित्रों बालकृष्ण भट्ट, ऑप्शन बी है प्रेमचंद, ऑप्शन सी है अयोध्या सिंह, ऑप्शन डी है किशोरी लाल गोस्वामी। तो ठेठ हिंदी का ठाठ किसने लिखा है? ये अयोध्या सिंह लिखा है। इनका नाम पूरा है अयोध्या सिंह उपाध्याय और इनको उपाधि दी गई हरिऔध की। ठीक, तो कभी कभी हरिऔध अगर लिखा रहे तो समझ लीजिए इन्हीं का नाम है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है चंद्र हसीनों के खतूत क्या है? चंद्र हसीनों के खतूत, इसके लेखक कौन है? ऑप्शन ए है अस्क, ऑप्शन बी है अज्ञेय, ऑप्शन डी, ऑप्शन सी है उग्र, ऑप्शन डी है रुद्र। तो अभी जो हम बताए हैं ऐसे देखिए इसमें लिखा गया है जिसका जिस जो उपाधि या जिस नाम से बोलते हैं उसको उपनाम से वही इसमें दिया गया है। तो इसमें अगर आपको सही से पता होगा कौन किसका नाम है तो आप लोग गेस कर ले जाएंगे। तो इसका उत्तर देखते हैं मित्रों। चंद्र हसीनों के खतूत कौन लिखे हैं? ये लिखे हैं उग्र जी। इनका पूरा नाम है पांडेय वेचन शर्मा उग्र। ठीक, अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है प्रेमचंद के उस उपन्यास का नाम बताइए जिसमें दहेज प्रथा की बुराई की गई है। तो कौन कौन मानता है दहेज बुरी चीज है, नहीं लेना चाहिए? ठीक, लालच बहुत बुरी बला है। देखते हैं इसमें मित्रों ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है गबन, ऑप्शन बी है गोदान, ऑप्शन सी है निर्मला, ऑप्शन डी है सेवा सदन। तो प्रेमचंद के किस उपन्यास में दहेज प्रथा की बुराई की गई है? यह है निर्मला। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, प्रेमचंद की कहानियां उपन्यास बहुत अच्छे अच्छे मित्रों। ठीक, अगर टाइम मिले आपको तो जरूर पढ़िएगा, और अगर खास करके ये गोदान अगर मिल जाए तो इसको जरूर पढ़िएगा, या नमक का दरोगा मिल जाए। ठीक, अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों।
अगला प्रश्न है साथियों, भूतनाथ के रचयिता कौन है? अच्छा, जो ये रचयिता लिखा है इसको देख लीजिए, वर्तनी शुद्धिकरण में आता है तो इसको पॉइंट कर लीजिएगा कि हाँ ये कैसे लिखा है, बिल्कुल सही लिखा, ठीक। तो भूतनाथ के रचयिता कौन हो जाएंगे मित्रों? ऑप्शन ए है गोपाल राम गहमरी, ऑप्शन बी है देवकी नंदन खत्री, ऑप्शन सी है ठाकुर जगमोहन सिंह, ऑप्शन डी है लज्जा राम शर्मा। ठीक, कैसे कैसे नाम है, लज्जा राम शर्मा। तो भूतनाथ के रचयिता कौन हो जाएंगे मित्रों? ये हो जाएंगे देवकी नंदन खत्री, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, हिंदी का पहला उपन्यास किसे माना जाता है? बहुत मोस्ट पूछा जाने वाला क्वेश्चन है मित्रों ये, और आसान भी है, लोगों को याद भी हो जाता है आसानी से। तो हिंदी का पहला उपन्यास किसे माना जाता है मित्रों? ऑप्शन इसमें देखते हैं, Chandrakanta, option B Pariksha Guru, option C है त्रिवेणी, ऑप्शन डी है नूतन ब्रह्मचारी। तो हिंदी का पहला उपन्यास किसे मानते हैं मित्रों? परीक्षा गुरु को मानते हैं, ठीक। आप लोग बताइएगा इसको लिखा किसने है कमेंट बॉक्स में, ठीक। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, मृग नयनी उपन्यास के लेखक कौन है? क्या है? मृग नयनी उपन्यास, इसके लेखक कौन है? तो ऑप्शन ए है मित्रों रांगेय राघव, ऑप्शन बी है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन सी है वृंदा वृंदावन लाल वर्मा होगा ये, और ऑप्शन डी है भगवती चरण वर्मा। तो मृगनयनी के लेखक कौन है मित्रों? ये वृंदावन लाल वर्मा है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा उपन्यास इलाचंद्र जोशी का नहीं है? इसमें देखना है कि इलाचंद्र जोशी का कौन सा नहीं है ये उपन्यास। ऑप्शन ए है मित्रों त्यागपत्र, ऑप्शन बी है मुक्तिपथ, ऑप्शन सी है सन्यासी, ऑप्शन डी है मित्रों ऋतुचक्र। तो इनमें से कौन सा नहीं है? ये त्यागपत्र नहीं होगा। ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, सुनीता उपन्यास के लेखक कौन है? सुनीता जो उपन्यास है इसके लेखक कौन है मित्रों? ऑप्शन ए है इलाचंद्र जोशी, ऑप्शन बी है अज्ञेय, ऑप्शन सी है जैनेन्द्र, ऑप्शन डी है प्रेमचंद। तो सुनीता उपन्यास के लेखक कौन है? ये जैनेन्द्र जी हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, त्यागपत्र उपन्यास के लेखक कौन है? उसमें पूछा गया था ना अभी, तीनों चार दिया गया था, तीनों कौन है, एक नहीं था, तो त्यागपत्र उसमें से नहीं था, तो इसमें हम इसको इंक्लूड कर लिए हैं आपको बताने के लिए किसका है ये। तो ऑप्शन देखते हैं मित्रों। ऑप्शन ए है अज्ञेय, ऑप्शन बी है इला चंद्र जोशी, ऑप्शन सी है देवराज, ऑप्शन डी है मित्रों जैनेन्द्र। तो त्यागपत्र किसका लिख, त्यागपत्र उपन्यास के लेखक कौन हो जाएंगे मित्रों? ये हो जाएंगे जैनेन्द्र। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। तो प्रश्न मित्रों इतने ही थे, और टॉपिक में अभी क्वेश्चन बचे हुए हैं तो हम इतने क्वेश्चन लेकर आते हैं, अभी और क्वेश्चन लाएंगे आपके लिए, ठीक। कल भी यही चलेगा, गद्य पद्य और रचनाकार और रचना लेखक, ठीक। तो वीडियो को लाइक करिएगा मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने साथियों के साथ शेयर भी करिएगा, ठीक। तो चलते हैं फिर, आज के जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हिंदी।